आप सभी महमानों का स्वागत है सनमान है आप सभी के आजाने से बड़ा हमारा मान है बड़ा हमारा मान है स्वागत करते हर्शित होते आज रदे प्रफुलित हुआ है और आज के इस्तियोहार में आप सभी का होना गवारा है शीज जुकाए, हाथ जोडे, हम करते आप सब का सनमान है, आप सभी महमानों का स्वागत है सनमान है, स्वागत है सनमान है जै जिनेंद्र, जै शंकेश्वर पार्श्वनाथ, जै नाकोडा भैरव और जै श्री सच्चा माता इन तीनों उने की सीड़ी चड़ाई जाएगी सरस्वती देवी जी को और साथ में डोन का उत्सव भी मनाय जाएगा और ये है हमारे धाई साल के हीरो हैंसम शिवांश के लिए जो बिलकुल अजय जी की रेपलिका है है ना और आज सरस्वती जी देवी यहां पर पदा रही ह है तो सरस्वती जी भी मैं आपका सबसे पहले आशिरवाद लेना चाहूंगी दादी सांग खमा गणी मैं आपका आशिरवाद ले सकती हूँ आप मुझे आशिरवाद दीजे वा आज मैंने ये काम इसले पहले किया है क्योंकि कोई भी शुब काम हम बड़ों के आशिरवा तो चलिए आज सरस्वती जी को प्रडाम करते हैं उन्हें वंदन करते हैं ऐसे तपस्वी रत्न को जिनोंने परिवार में हमेशा सनमान, सच्चाई और सिधानतों से अपना जीवन गुजारा है सरस्वती देवी जी 14 साल की उम्र में उनकी शादी हुई और उनकी सासु जी ने ही उनको धरम ध्यान सिखाया सासु जी की भरबूर सेवा की तब से लेकर 75 यर्स तक उन्होंने गाव में ही गुजारे अब इनकी जो उपलब्दियां हैं इनके अचीवमेंट्स के तो क्या कहने मिनिमम मिनिमम मैं बोल रही हूँ मिनिमम में इनोंने 100 शादिया करवाई हैं और जोइन फैमिली में धन्राजी, रतनलाल जी, पुखराजी को साथ लेकर चली है गाव में कोठी जैसा घर, गाए, खेती, परिवार को संभाला गर को स्वर्ग बना कर रखा और परिवार की सारी शादिया उन्होंने कराई और दान धर्म तो इतने किये हैं कि उनकी कोई सीमा ही नहीं है स्कूलों में या सभी के पास मोबाईल हैं कितने जन को पता है कि मोबाईल के रेडियेशन से तब्यत खराब होती है अगर आप चाते हैं कि आप स्वस्थ नीरोगी रहें तो थोड़ी देर के लिए आप मोबाईल को स्विच ओफ या साइलेंट मोर पे कर दीजे और थोड़ा सा अपने से दूर रख दीजे खुरसी के नीचे क्योंकि आज के फंक्शन में हम मोबाईल की पूजा नहीं करना चाते हैं हम सरस्वती देवी जी को यहां पी दिखने आए हैं इनका आशिरवाद लेने आए हैं तो प्लीज मैं सभी से विनंदी करूंगी आपने अपना कीमती समय निकालकर आप यहां उपस्तित हुए हैं उसके लिए देश लहरा परिवार आपका हार्दिक अभी बादन करता है लेकिन थोड़ी देर के लिए सिर्फ आप शांती बनाए रखें यही विनंदी आपको बार-बार करता है शिवांच के डोन की शुपशुरात हो रही है और सोने की सीड़ी की शुपशुरात हो रही है आप देखिए ना शिवांच को कैसा दूलहा लग रहा है और इनके लिए तो बोलना चाहिए कि दूले का सहरा सुहाना लगता है, होने वाली दूलान का दिल दिवाना तो होने ही वाला है, इतने बहुत हैंसम लग रहे हैं, शिवांज, तलवार लेके ऐसे पोस्ट देके इन्होंने फोटो खिचाएं कि आहां, तो आएए हम सोने की सी आंटीटू के बाद का जीवन जी सकते हैं, और अपने परिवार में चौथी पीडी को देख सकते हैं, अपने हिंदू धर्म के हिसाब से ऐसी मान्यताएं जो पहले से चली आ रहे हैं, आज धीरे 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 करके लुप दो रहे हैं, लेकिन देश लहरा परिवार और ऐसे कन्यप परिवार हैं, जो आज इस रसम को जीवन रख रहे हैं, सारा परिवार इखटा हुआ है क्योंकि आज दो अवसर होने वाले हैं, पहला है सोने की सीड़ी और दूसरा है दोन का, और तीसरा है अजे जी और संगीता जी ने जो अपने सपनों का आलिशान महल बनाया है उनका, तो उनको भी हारदिक हारदिक शुब कामना देते हुए हम कहना चाते हैं, आगे यह रसम पड़पोते के नाना नानी द्वारा निभाई जाती है, तो चलिए, आज शुरू करते हैं, दादा दादी की और से भी यह रसम निभाई जाती है लेकिन यावे सोने की सीड है एक तरफ दादी सा है और एक तरफ हमारे बड़े बुजुर्गों का आशिर्वात है तो चलिए शुरुआत करते हैं हम सोने की सीड़ी